एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक बुजुर्ग महिला रहती थी। उनका नाम राधा था। राधा बहुत ही दयालु और सहानुभूतिपूर्ण थी। वह बहुत गरीब थी, लेकिन उनकी गरीबी उनके स्नेह और दया को कभी कम नहीं कर सकी। दोस्तों, ये तस्वीर देखकर आपका मन भर आएगा। बिल्कुल अकेले घर में कैसे अपना जीवन यापन करती है एक महिला, बुजुर्ग महिला, वो एक महिला ही समझ सकती है। लकड़ी के चूल्हे पर खाना बनाना अभी के समय में कितना मुश्किल होता है, ये हम सब भली भांति समझ सकते हैं। राधा का एक ही बेटा था जिसका नाम रामू था। रामू किसी नगर में नौकरी करता था और अपनी माँ से बहुत प्यार करता था। रामू हर महीने अपनी माँ के पास आता था, उसे पैसे देता था और फिर वापस शहर चला जाता था। लेकिन एक महीने रामू नहीं आया, फिर दूसरे महीने भी नहीं आया। राधा को बहुत चिंता हुई। उसने सोचा कि उसके पास पैसे तो हैं, लेकिन उसके बेटे का ख्याल उसे चैन नहीं आने दे रहा था। वह रोज बेटे का इंतजार करती, लेकिन रामू नहीं आया। अंततः राधा ने फैसला किया कि वह शहर जाएगी और अपने बेटे का पता लगाएगी। राधा ने अपने सारे पैसे जमा किए और शहर के लिए निकल पड़ी। शहर में पहुंचकर उसने अपने बेटे को ढूंढना शुरू किया। दिनों बीत गए, लेकिन वह अपने बेटे का पता नहीं लगा सकी। उसके पास पैसे भी खत्म हो गए थे। राधा की चिंता बढ़ गई, लेकिन उसने हार नहीं मानी। एक दिन वह एक दुकान के सामने बैठी थी और रो रही थी। दुकानदार ने उसे देखा और उसके दुख का कारण पूछा। राधा ने अपनी कहानी सुनाई। दुकानदार ने उसे अपने बेटे के बारे में बताया। रामू ने एक हादसे में अपनी जान गंवाई। राधा यह सुनकर होश उड़ गए उसके। उनके अपने बेटे का नाम की मिट्टी अपने हाथों से चूमी। उनकी आंखों में आंसू थे, लेकिन उसके मन में एक आशा थी। उसने अपने बेटे को खोने के दुख को स्वीकार किया और अपने गांव लौटने का फैसला किया। राधा की कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन कठिनाई आएगी, लेकिन हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। उनकी कहानी हमें शक्ति देती है कि जब भी कोई दुख आए तो ईश्वर का नाम लेके आगे बढ़ते रहना चाहिए। जब राधा अपने गांव के लिए बस स्टैंड पर पहुंची, तब उसे लगा कि उसके बेटे रामू उसे आवाज़ दे रहा है। राधा का मन बहुत ही विचलित हो उठा था। तभी राधा जब पीछे पलट कर देखती है तो देखती है कि उसके सामने रामू खड़ा है। और फिर राधा अपने बेटे रामू से लिपट जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। मेरे लाल, मेरा लाल लाल कहकर वह बेहोश हो जाती है। फिर क्या था, रामू को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था और पास के एक नल से बहुत बड़ी मुश्किल से थोड़ा सा पानी मिल पाया, जो रामू के लिए अमृत के समान था। पानी रामू के लिए अमृत का समान इसलिए था क्योंकि उसकी माँ को पानी की सख्त आवश्यकता थी। फिर रामू अपनी माँ राधा के ऊपर पानी का कुछ बूंद मुंह पर गिराता है। फिर धीरे धीरे राधा का मुंह खुलता है और अपने बेटे का नाम लेकर आवाज़ लगाने लगती है, रामू रामू, मेरा बेटा कहाँ चला गया था? अपनी माँ को इस दुनिया में अकेले छोड़कर ना जाने तुम्हारे बगैर इतने दिन कैसे गुजारे हमने। फिर रामू अपनी माँ को अपने गोद में लिए उन्हें प्यार से सहलाने लगते हैं और अपनी माँ राधा को रामू कहता है कि माँ, तू चिंता मत कर, सब बताऊंगा। पहले तू अपने आप को संभाल ले और फिर एक खुशखबरी सुनाऊंगा तुझे। बस कुछ ही देर बाद राधा बिल्कुल ठीक महसूस करने लगी थी। उसके बाद सारा कहानी रामू अपनी माँ के सामने रखता है। फिर रामू अपनी माँ राधा से कहता है कि माँ, जब अपने गांव घर छोड़कर इस शहर में आए थे तब मेरा यहाँ कोई नहीं था, ना ही मेरा कोई ठिकाना था। कहाँ रहूँ, क्या खाऊँ, क्या काम करूँ, लेकिन ईश्वर की कृपा रही, आपका आशीर्वाद था कि आज मुझे इतनी बड़ी कंपनी का मालिक बना दिया गया। बस मेरे काम और ईमानदारी को देखकर कि आज मैं बहुत बड़ा कंपनी का मालिक बन बैठा हूँ। लेकिन मुझे माफ़ करना माँ, अभी नया कंपनी संभालने का तजुर्बा कम था, कुछ समझ नहीं आ रहा था, वक्त ज़्यादा लग रहा था, इसलिए वक्त नहीं मिल पाने के कारण काम करने में तो बहुत खबर नहीं भिजवा पाया मैं अपना, और ना ही मैं आपसे मिलने आ पाया। पर तू चिंता मत कर, अब तू मेरे पास आ गई है, अब तुझे कहीं जाने नहीं दूंगा। हम और तुम हमेशा के लिए इस शहर में ही बस जाएंगे। मानो जैसे राधा का तो सपना ही पूरा हो गया। इतने शहर में रहने का जो कि कभी सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि इतने बड़े शहर में वो रहेगी, यहाँ आकर अपना जीवन जीने का सोचेगी। लेकिन एक दिन हर इंसान को अच्छे और बुरे कर्म का फल मिलता है, जो आज राधा को उसके कर्म का फल इतना अच्छा मिला कि आज वह गांव वालों के नज़र में भी सबसे धनवान और अच्छी माँ बन चुकी थी।
उसका त्याग और बलिदान आज रंग लाया और अब राधा का बस एक ही सपना बचा था, जो हर माँ का होता है कि उसके बेटे की शादी एक अच्छी लड़की के साथ हो जाए। वह देखने में चाहे जैसी भी हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर दिल की बहुत अच्छी हो, जो कि उसके बेटे का ख्याल रख सके। बस राधा दिन रात यही विनती करती थी कि हे भगवान, हे ईश्वर, एक अच्छी सी लड़की आ जाए मेरे बेटे की ज़िंदगी में, जिससे मेरे बेटे की ज़िंदगी संवर जाए। तो दोस्तों, आज की ये छोटी सी कहानी आप सबको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। हर हर महादेव, आपका दिन शुभ हो और हमेशा अच्छा ही हो आपके साथ। जीवन में चाहे जो भी काम कर रहे हैं अपने लिए, हर कामों में आपको सफलता मिले। बस यही शुभकामनाएं के साथ आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं।